गुरुवार को दिल्ली के रोणी कोट में हुए ब्लास्ट ने एक बार फिर अदालतों की सुरक्षा पर कई सवाल खड़े करती है जिला अदालतों से लेकर हाई कोट तक की सुरक्षा को लेकर दिल्ली हाई कोट की तरफ से भी निर्देश दिये गए है लेकिन उसके बाबजूद गुरुवार को ही इस घटना ने सारी पोल खोल कर रखती है ऐसा नहीं है कि ऐसी घटनाई रोड़ी कोट में पहली बार हुई हो इसी साल सितंबर महीने में रोड़ी कोट में कोट रूम के अंदर गैंग वार का मामला सामने आया था जिसमें आरोपी वकील की बेश भूशा में कोट रूम में पहुचने थे और सुनवाई के लिए आये गैंगिस्टर जितेंदर गोगी को आरोपियों ने गोलियों से भून दिया था ये सब तब हुआ जब जज मामले को सुन रहे थे जब आभी कारवाई में पुलिस ने आरोपियों को मौत के घाट उतार दिया था इस घटना के बाद वकीलों द्वारा सुरक्षा जांस ना कराए जाने को लेकर भी सवाल खड़े हुए थे इसके अलावा 24 दिसमबर 2015 में करकर डूमा कोट में जज के सामने गैंगिस्टर चीनु पहलवान गिरों के तीन नावालिक बदमाशों ने फाइरिंग की थी और वहीं 15 नवंबर 2017 में रूहुनी कोट में ही कोट परिसर में एक विचार धीन कैदी विनोत की सर में गोली मार कर बदमाशों दौरा हत्या कर दी गई थी दिल्ली बार असोसेशन की तरफ से कई बार मांग की गई है कि जिला अदालतों की सुरक्षा सुप्रीम कोट की सुरक्षा के तरज पर की जाए कई बार वकीलों के संगठन की तरफ से दिल्ली पुलिस को भी सुरक्षा के लिए लिकित में खद दिया गया है लेकिन इस तरह की घटना इस सुरक्षा को धत्ता बता दिती है विने सिंग टोटल न्यूज